आज जो पैनल है बहुत स्टीम पैनल है, बहुत सारे लोग इस पे बहुत अपनी अपनी फील्ड में बहुत माहिर से लोग हैं। मैं आज एक बात कहना चाहता हूं, दो बातें हैं, दोनों को सिलसिले से रखूंगा, लेकिन पहली शुरुआत ये बात कहना चाहता हूं जो मुझे नागवार गुजरी और जो मुझे बेहतर लगा कि उसको यहाँ पर उठाया जाना चाहिए और उसे कहना चाहिए। दो बातें हैं, पहली बात शुरुआत करता हूं। अल्पसंख्यक दिल्ली अल्पसंख्यक आयोग के चेयरमैन साहब कहते हैं, वो कहते हैं कि कट्टर हिंदू को लगता है कि अरब जगत भारत के मुसलमानों के ऊपर होने वाले जुल्म पर खामोश रहेगा। तुम्हारे नफरत से भरे अभियान, भीड़ के हाथों हत्या, दंगा के बारे में अरब जगत से शिकायत नहीं की है। जिस दिन भारतीय मुसलमानों की शिकायत करेंगे, भारतीय मुसलमान शिकायत करेंगे, तुम पर भारी पड़ेगा। नागवार है। मैंने परसों भी डिबेट पे किसी डिबेटर ने यह बात कही थी, मैंने कहा था कि आप धमकी दे रहे हैं, आप धमकी देंगे और ये कहेंगे अरे दो देशों के बीच में राजनयिक संबंध होते हैं और आप कौन हैं, आप क्या हैं। आज का डिबेट मैं यहीं से इसी सवाल से आप देश को जिस समय पूरी दुनिया एक हो जाना चाहती है इस लड़ाई के खिलाफ, आप ये बीज बो रहे हैं। हम सब कोशिश कर रहे हैं, हमें मालूम है जहां पे अटैक करना चाहिए करेंगे। आज दूसरा सवाल वहीं पर है, करूंगा अटैक, लेकिन आप इस तरह की बात करेंगे और आप आप संवैधानिक पद पर बैठ के ऐसी बात करेंगे। डिबेट का आगाज करता हूं, सैयद यासिर, वहां से शुरुआत करता हूं। यासिर, एम आर एम के प्रवक्ता
देखिए, सबसे पहले आज मैं आ, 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 प्रतीक जी, सबसे पहले आज जो मैं इरफान साहब आ, हमें छोड़ के चले गए, इस दुनिया से आ, चले गए, उनके लिए खिराज अक़ीदत आपके माध्यम से पेश करूंगा। एक शेर उनके नज़र करूंगा। बड़े गौर से सुन रहा था ज़माना मगर आप ही सो गए दास्तां कहते कहते। तो मेरी खिराज अक़ीदत इरफान साहब जो वेटरन एक्टर हिंदी सिनेमा के थे, अब हमारे बीच में नहीं है, मैं उनको श्रद्धांजलि देता हूं।
जी।
अब मैं आपकी, आपने जो सवाल पूछा है, अल्पसंख्यक आयोग के का जो चेयरमैन है दिल्ली का, ज़फ़रुल इस्लाम, ये नाम ही बहुत विवादित नाम है। मैं इसलिए ये बात कह रहा हूँ कि इससे पहले भी इन्होंने हिंदू मुस्लिम कई बार किया है। ये देखिए, ये ये जो बात कही है, एक लफ्ज़ आपने शायद उनके चिट्ठी में नहीं देखा कि अगर हिंदुत्ववादियों के लिए,
नहीं, आप संवैधानिक पद पे बैठे हैं, संवैधानिक पद पे बैठ के आप इस तरह की बातें करेंगे? आपके पास कुछ जिम्मेदारियां हैं, जिम्मेदारियों को भूलकर आप इस तरह की बात करेंगे।
मेरे को बस दस दस सेकंड दस से प्रतीक जी प्रतीक जी दस सेकंड सुन लीजिए। उन्होंने जो उनकी चिट्ठी में मजमून है उसमें कहा कि हिंदुत्ववादियों के खिलाफ अगर कंप्लेन यहाँ के मुसलमान कर दें तो जलजला आ जाएगा। यकीन मानिए कि ये भारत के संप्रभुता, अखंडता और अस्मिता पे प्रहार है। अगर कोई आदमी इस तरह की बात करता है और उस वक्त करता है जब भारत दुनिया में सबसे दूसरा बड़ा मुसलमानों का देश है आबादी के लिहाज से, मुझे लगता है कि ये ज़फ़रुल इस्लाम की गलती अगर <coughs> अरविंद केजरीवाल साहब, मैं उनसे सवाल करता हूं और हैरानी होती है कि आखिर वो क्यों खामोश बैठे हैं। क्या इस तरह के लोग उनकी पार्टी में जो खुल के भारत के खिलाफ, भारत के उन मुल्कों के सामने बात रख रहे हैं जिनकी भारत के सामने राजनयिक जो हमारी आ, आ, रिलेशन है वो अलग है, कूटनीति हमारी अलग है, लेकिन कोई वैल्यू नहीं है अगर आप मुस्लिम हिंदू करेंगे तो।
दानिश रिजवान साहब, दानिश रिजवान साहब, मैं दानिश रिजवान साहब आपकी तरफ मुखातिब होना चाहता हूं।
<coughs> यकीन मानिए, यकीन मानिए कि भारत का मुसलमान इस वक्त ठगा सा महसूस कर रहा है,
दानिश, मैं आ रहा हूं, मैं शाहनवाज साहब, मैं आपकी तरफ मुखातिब होता हूं। दानिश
नहीं नहीं प्रतीक भाई, प्रतीक भाई
ठगा ठगा सा महसूस कर रहा है
जी, मैं दानिश
आ,
भारत का मुसलमान
रिजवान साहब से बात,
मुझे एक चीज
इस वक्त।
मैं दानिश रिजवान साहब आपके पास आना चाहता हूं।
जनाब
हिंदुस्तान का मुसलमान ठगा सा महसूस कर रहा है, दानिश रिजवान साहब आप इससे इत्तेफाक रखते हैं कि नहीं?
जी, देखिए दो तीन चीज़ें बहुत साफ हैं। जो दिल्ली अल्पसंख्यक आयोग के जो चेयरमैन ने जो बातें लिखी वो किस परिप्रेक्ष्य में लिखी ये ज़्यादा जानना ज़रूरी है। जिस तरीके से लखनऊ के सड़कों पर, उत्तर प्रदेश के सड़कों पर मुसलमान सब्जी वालों को टारगेट करके एक विधायक सीधे तौर पे भारतीय जनता पार्टी के कहते हैं कि आप मुसलमान हैं तो हम आपको सब्जी नहीं बेचने देंगे, तब सवाल खड़ा होता है। मैं शाहनवाज भाई से पूछना चाहता हूं कि कोई भारतीय जनता पार्टी का नेता शाहनवाज जी के घर में जाए और जाके कहे शाहनवाज भाई आपने किसी हिंदू से शादी करी है इसलिए उस शादी को हम सही नहीं मानते हैं, तो कैसा लगेगा? आप किस तरीके का मुल्क बना रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष कहते हैं कि हिंदू मुसलमानों में कोई हम डिवाइडेशन नहीं करेंगे, और भारतीय जनता पार्टी का एम एल ए खुलेआम सड़कों पर घूम घूम कर कहता है कि अगर तुम मुसलमान हो तो मैं तुम्हें सब्जी बेचने नहीं दूंगा। तब सवाल खड़े होते हैं, और सवाल तब भी खड़े होते हैं जब पाकिस्तान अगर बम फोड़ता है हमारे मुल्क में आकर के, तो वो ये देख कर नहीं फोड़ता है।
दानिश रिजवान, ये सवाल ये सवाल दानिश रिजवान ज़फरुल इस्लाम का है। आप आप कहीं और एंगल लेके जा रहे हैं। ज़फरुल इस्लाम पे आपने कोई जवाब नहीं दिया।
नहीं नहीं नहीं, मैं मैं आ रहा हूं, नहीं मैं जफरुल इस्लाम पर
इंसाफ करिए, कभी कभी इंसाफ किया करें। हिंदुस्तान की आवाम देख
यासिर, यासिर,
ही आ रहा हूं।
रही है,
यासिर उनको बोलने दीजिए,
मैं जफरुल इस्लाम,
अच्छा लगेगा।
यासिर उनको बोलने दीजिए, यासिर उनको बोलने दीजिए, मैं आ रहा हूं, शाहनवाज में आ रहा हूं,
प्रतीक भाई प्रतीक भाई प्रतीक भाई प्रत, प्रतीक
नहीं,
उनको बोलने दीजिए।
भाई मुझे
ज़फरुल इस्लाम
हाँ
मुझे मुझे एक चीज,
जैसे बेशरम आदमी पे इन्होंने कोई जवाब नहीं दिया।
अरे प्रतीक भाई ऐसा है कि अभी कौन सज्जन बोल रहे हैं मुझे नहीं पता है, लेकिन जब आप जब आप सवाल उठाएंगे तो उसके उसके क्रिया के प्रति विपरीत प्रतिक्रिया होती है।
बोलने दीजिए, बोलने दीजिए, बोलने दीजिए। यासिर जिलानी साहब बोल रहे हैं, यासिर जिलानी, यासिर जिलानी,
आप आप जिलानी साहब क्या बोलना चाहते हैं?
<laughs>
आपकी आवाज क्यों खामोश हो जाती है जब भारतीय जनता पार्टी का कोई विधायक खुलेआम सड़कों पर घूमकर?
ये दानिश रिजवान, यासिर जिलानी नाम है, सैयद यासिर जिलानी, सैयद यासिर जिलानी,
जिलानी साहब ऐसा है,
सैयद यासिर जिलानी हर मुद्दे पे सवाल उठाते हैं, हर मुद्दे पे सवाल उठाते हैं।
अरे भाई साहब सैयद क्यों अपने आप को आप सैयद इस ऐसा है सैयद साहब ऐसा है, मेरी बातों को सुन लीजिए। अगर किसी मुस, मुसलमान को मुस्लिम टारगेट कर करके उसको सब्जी बेचने ना दिया जाए तो सवाल उठेंगे ना।
हाँ, तो इंसाफ करिए, इंसाफ करिए।
और अगर कोई सवाल उठाता है तो आप कहते हैं बेशर्म है। आपको शर्म नहीं है उस वक्त? आपकी आपकी शर्म शर्म आपका शर्म कहां चला जाता है भाई जब खुलेआम टारगेट करके एक एम एल ए भारतीय जनता पार्टी का चुना हुआ प्रतिनिधि, जनता का चुना हुआ प्रतिनिधि जिसके उत्तर प्रदेश में स...
आप आ, आपको पता नहीं है, आपको पता नहीं है, उस पर भी सवाल उठाया गया है। ये भारत के ये भारत के संप्रभुता पे, ये भारत के अस्मिता और अखंडता पे सवाल है।
कहां उठा रहे हैं भाई साहब? भारत के संप्रभुता पर यह
दानिश रिजवान, मैं तो आपको
मैं मैं मैं
भी एक अटैक है,
जानता हूं, आप मुझे मत जाने।
यासिर, यासिर,
यह भी एक अटैक है सैयद
हम पार्टी में आप क्या हैं
यासिर मैं आपको रोकना चाहता हूं।
जिलानी।
मैं जानता हूं आपको,
नहीं, ये भी एक एक
यासिर
आप ना जाने मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता।
अटैक है। आप टारगेट करेंगे। आप बिहार का चुनाव होता है तो भारतीय जनता पार्टी के नेता आकर कहते हैं कि अगर यहां बीजेपी का कैंडिडेट नहीं जीतेगा, कोई मुसलमान जीत जाएगा तो पाकिस्तान में पटाखे फूटेंगे। यह हिंदुस्तान की संप्रभुता है कि आप इलेक्शन को हिंदू मुसलमान के तर्ज पर देखते हैं और आप कर क्या रहे हैं?
ये आप एस्केप गोट की बात कर रहे हैं, ये आप ये आप डिबेट को डिरेल कर रहे हैं।
योगी जी मीटिंग, मैं मैं
यासिर यासिर यासिर
आप आप डिबेट की का सामना
आप
यासिर
करिए,
डिरेल कर रहे हैं।
यासिर यासिर
जो जो इश्यू है उस
आप
यासिर मैं आपकी ऑडियो
पे आइए।
आप जिस तरह से मोदी जी ने कहा ना कि कपड़ा पहनकर कपड़ा पहन के अपराधियों की पहचान करते हैं, आप कपड़ा पहन के मुसलमानों को टारगेट करने वाले लोग हैं।
डाउन कर रहा हूं। यासिर यासिर मैं आपकी ऑडियो थोड़ी देर के लिए डाउन कर रहा हूं। यासिर
मैं साफ तौर पे कहता हूं कि टोपी लगा लेने से और टीका
यासिर मैं आपकी ऑडियो डाउन कर रहा हूं थोड़ी देर के लिए।
ये डिरेल है,
लगा लेने से ना कोई हिंदू हो सकता
दानिश
ये ये तर्क नहीं है,
है ना कोई
दानिश रिजवान साहब,
कुतर्क है,
मुसलमान हो सकता है।
दानिश रिजवान साहब।
तर्क नहीं कुतर्क।
मुकम्मल ईमान वाला काम करेंगे तभी हिंदू होंगे या।